हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को एक बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। फ्रेंड्स, वो इन्फॉर्मेशन ये है कि हमारा जो यूट्यूब चैनल है नॉलेज एंड एजुकेशन अड्डा, उसका नाम जो है अब चेंज हो गया है। उसका नाम अब नॉलेज etude हो गया है। तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, अगर आप सर्च करते हैं नॉलेज एंड एजुकेशन अड्डा के नाम से तो ये नाम आपको मिलेगा नहीं। तो अब आप लोग क्या सर्च करिएगा, नॉलेज etude. तो हमारे चैनल का नया नाम है नॉलेज etude. यही इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देना था। तो चलिए शुरू करते हैं idiom phrase के सीरीज़ का अगला पार्ट। तो पहला है nail in the coffin. Nail in the coffin means होता है किसी के पतन का कारण। तो किसी के पतन कारण या cause of failure of someone और something. Nail in the coffin, इसको ऐसे समझिए, जो कॉफिन होता है, कॉफिन मतलब जो ताबूत होते, जो क्रिश्चियन धर्म में जब कोई मर जाता है तो उसको दफनाने के लिए हम कॉफिन यानी लोहे का बक्से, बक्से का इस्तेमाल करते हैं। तो लोहे का के बक्से में लाश को यानी डेड बॉडी को रख कर फिर इसको नेल से पूरी तरह से सील कर देते हैं। ठीक है, लाश को उसमें डाल कर यानी डेड बॉडी डाल कर नेल से उसको पूरा सील करते हैं। तो नेल इन द कॉफिन मतलब क्या होगा, किसी के आ, मतलब किसी के लिए आ, गड्ढा खोदना, इसको ऐसे समझ सकते हैं, मतलब किसी के लिए गड्ढा खोदना या आ, किसी आ, किसी के लिए कब्र खोदना। लेकिन क्रिश्चियन लोग क्या करते हैं, उनको वो डेड बॉडी को कॉफिन में रखा जाता है, तो उस कॉफिन की कील होना, nail in the coffin. Nail in the coffin मतलब वो डेड बॉडी को उसमें भर कर आखिरी बार जो है उसका वो आखिरी बार उसके दर्शन करना, उसके बाद उसको नेल से पूरा सील कर देना कॉफिन को। तो नेल इन द कॉफिन मतलब होगा किसी के पतन का कारण होना। क्यों कॉफिन का इस्तेमाल कब किया जाता है, जब कोई व्यक्ति किसी अंत हो जाता है, तो यहाँ कॉफिन अंत से संबंधित है। तो nail in the coffin means होगा पतन के, पतन का कारण होना या cause of failure of someone और समथिंग। अगला है nail one's colour at the mast. इसका मतलब होता है अपना मत स्पष्ट रूप से बताना या to say what one really think about something. Nail one's colour at the mast, ये idiom जो है नाविक से संबंधित है। पहले ज़माने में क्या होता था, जब शिप, जो शिप होती, जो दो शिप्स के बीच में जब लड़ाई होती थी, मान लीजिए दो शिप है, ये दोनों गुटों के बीच लड़ाई जब होती है तो क्या करते हैं वो झंडा फहराते हैं, झंडा होस्ट करते हैं और दिखाते, झंडा दो ये दिखाते हैं। इससे ये पता चलता है कि हाँ कि युद्ध का, युद्ध की शुरुआत हो चुकी है। तो nail nail one's colour at the mast. तो मास्ट क्या होता है? जहाँ पे झंडा लगाया जाता है, जिस एरिया जहाँ पे गाड़ा जाता है उसको मास्ट बोलते हैं, ठीक है। तो जब कोई तो जब झंडा लोग फहराते थे तो कोई भी पक्ष तो युद्ध की शुरुआत हो जाती थी, ठीक। तो अगर कोई पक्ष उस झंडे को अगर क्या कर देता है, अगर कलर कर देता है, कलर एट द मास्ट, झंडे को अगर कलर कर देता है, उसका मतलब ये है कि आ, वो युद्ध के लिए चुनौती दे रहा है। या फिर कोई भी पार्टी अगर उस झंडे को गिरा देता था, मान लीजिए ये दूसरी पार्टी है, अगर कोई व्यक्ति, कोई भी पार्टी उस झंडे को अगर गिरा देता था शॉर्ट गन करके, मान लीजिए झंडे गिरा दिया, तो उसका मतलब है कि इसने इसको हरा दिया है। तो nail one's colour at the mast मतलब होगा, मतलब ये कि एक पक्ष ने दूसरे पक्ष को हरा दिया है, जिसकी वजह से वो अपने झंडे को उसने कलर किया है। तो जब वो कोई जब किसी को हरा देगा तो क्या होगा, अपने मत को स्पष्ट रूप से उसने बता बता दिया कि भाई मैंने आपको हरा दिया है, अब मेरी चलेगी। तो nail one's colour at the mast में होगा अपने मत को स्पष्ट रूप से बताना या to say what one really think about something. अगला है nail biter. Nail biter means होता है रोमांचक या a situation that makes you excited और वरीड, मतलब ऐसा सिचुएशन जो रोमांचक हो, मतलब जिसका निर्णय मतलब उसका रिजल्ट आना बहुत ही रोमांचक हो। मान लीजिए दो पक्षों में लड़ाई हो रही है और दोनों पक्ष जो है आपस में मतलब बराबर बराबर एक दूसरे पर प्रहार कर रहे हैं और निर्णय लेना, यहाँ पे निर्णय लेना बहुत ही मुश्किल है कि कौन सा पक्ष जीतेगा। तो ऐसे सिचुएशन में जब रिजल्ट डिक्लेयर करना पॉसिबल ना हो कि कौन जीतेगा, कौन सी पार्टी जीतेगी, कौन सा पक्ष जीतेगा, तो वो रोमांचक जीत होगा। तो जैसे कि कोई मान लीजिए किसी कोई परिणाम आने वाला है, मान लीजिए परीक्षा कोई परिणाम आने वाला है, तो लोग इंतजार करने क्या करते हैं, अपने नेल्स को चबाते रहते हैं। आपने देखा होगा कि कि बहुत ही बेचैनी के साथ जब किसी चीज़ का हम वेट करते हैं, कोई परिणाम आने वाला हो, तो हम क्या नाखूनों को अपना चबाने लगते हैं, अपने नेल्स को बाइट करने लगते हैं। तो नेल्स को चबाते कब है, जब कि बहुत बेचैन हो कि परिणाम आने वाला है, क्या होने वाला है, क्या होगा, पास होंगे कि या फेल होगा, फेल होंगे। तो ऐसे सिचुएशन में नेल बीटर का कंडीशन होता है, जिसे बोल जिस जिसका मतलब होता है रोमांचक जीत या एक्साइटमेंट होना, किसी रिजल्ट के प्रति एक्साइटमेंट होना कि क्या पास होंगे या फेल होंगे। अगला देख आ, देखते हैं।
Neck and neck, neck and neck means होता है एक समान स्थिति में किसी प्रतिस्पर्धा में। Close to an equivalent level specially, specially in race और competition. Close to equivalent level मतलब कम, किसी कंपटीशन में या मान लीजिए स्पेशली मान लीजिए रेस हो रहा हो, रेस के कंपटीशन में ज़्यादातर जब मान लीजिए प्रतिस्पर्धा इतनी कड़ी टक्कर से हो रहा हो, इतना कड़ा प्रतिस्पर्धा हो कि आ, कौन जीतेगा, मतलब जो विनर है विनर का पता लगाना बहुत मुश्किल हो जाए, इतना कंपटीशन हो कि विनर का पता लगाना पत, मुश्किल हो जाए, तो उस सिचुएशन में बोलते हैं नेक एंड नेक। ये जनरली हॉर्स रेसिंग से लिया गया है ये टर्म है। जब दो हॉर्स राइडर फिनिश लाइन के पास पहुँचते हैं और उनके बीच जो है सिर्फ एक नेक का डिफरेंस हो, मतलब एक गर्दन के डिफरेंस, एक गर्दन के इतनी, मतलब एक हॉर्स मान लीजिए फिनिश लाइन है, दो हॉर्स हैं, ऐसा समझिए, मान लीजिए ये फिनिश लाइन है, ठीक है, तो दो हॉर्स जा रहे रेसिंग में, एक हॉर्स थोड़ा सा आगे है, इतना डिफरेंस है कि सिर्फ गर्दन का डिफरेंस हो, एकदम गर्दन के बराबर डिफरेंस हो, तो लास्ट मोमेंट तक पता लगाना मुश्किल हो जाएगा कि कौन फिनिश लाइन में क्रॉस करेगा, ये क्रॉस करेगा कि ये क्रॉस करेगा, क्योंकि बहुत कम डिफरेंस है। इस डिफरेंस को एकदम पास में जाके देखेंगे तभी पता चलेगा। तो नेक एंड नेक मतलब होगा कड़ी प्रतिस्पर्धा होना। अगला है नीदर फिश नॉर फॉल, इसका मतलब होता है not suitable to any situation, या किसी भी परिस्थिति में फिट नहीं होना, नहीं हो पाना। फॉल मीन्स होता है पक्षी या मांस, मांस भी होता है पक्षी भी होता है। तो नीदर फिश नॉर फॉल, ना तो फिश और ना ही मांस। इसको ऐसे समझिए कि जो फिश होता है ये आ, संत संत लोगों का खाना है, या जनरली फिश को जो है मांस की कैटेगरी में नहीं माना जाता है, कुछ जगहों में या कुछ कंट्री में इसको संत लोग खाते हैं। और फॉल मतलब मांस, चिकन या मांस वगैरह होना, तो ना तो फिश में फिट बैठना ना तो मांस में, मतलब दोनों में से किसी भो, कोई भी भोजन की आ, फिट ना होना, मतलब ना तो वेजिटेरियन भोजन आ, ना तो वेजिटेरियन और ना ही नॉन वेजिटेरियन, दोनों ही भोजन जो है सूटेबल ना होना। नीदर फिश नॉर फोल मतलब होगा किसी भी परिस्थिति में फिट नहीं होने वाला। जनरली ऐसे फिश जो है ये भी नॉनवेज ही है, लेकिन कहीं कहीं किसी कंट्री में या पहले ज़माने में इसको क्या करते थे, संत संत मुनि लोग जो है, जो संत लोग है उसको मांसाहारी नहीं मानते थे और इसको खाते थे वो।
अगला है new kid on the block, इसका मतलब होगा किसी जगह आने वाला कोई नया व्यक्ति या a new arrival in a place, group और ऑर्गेनाइजेशन, मतलब किसी जगह पर आने वाला कोई नया व्यक्ति। New kid on the block, kid मतलब बच्चा, ब्लॉक, यहाँ ब्लॉक का मतलब शहर, शहर से है। यहाँ ब्लॉक लकड़ी का ब्लॉक नहीं, यहाँ शहर का मतलब, यहाँ ब्लॉक का मतलब किसी शहर, किसी शहर से संबंधित है, मतलब किसी शहर में आने वाला कोई नया बच्चा। मान लीजिए शहर में कोई नया बच्चा आया है तो new kid in the city, इसका मतलब ये होगा। तो new kid on the block मतलब होगा new kid on the city, तो मतलब किसी जगह आने वाला कोई नया व्यक्ति। अगला है नाइनटीन टू द डजन, इसका मतलब होता है टू स्पीक रैपिडली या बहुत तेज गति से और समझ में नहीं आने लायक बोलना, मतलब इतनी तेज़ी से बोलना कि अगले इंसान को समझ में ना आए कि वह अगला व्यक्ति क्या बोल रहा है। बहुत जल्दी जल्दी बोलना, इतनी जल्दी बोलना कि अगले व्यक्ति को समझ में ना आए। नाइनटीन टू द डजन ये फ्रॉम वर्ल्ड, ये वर्ल्ड ऑफ माइनिंग से लिया गया है। जो माइनिंग होता है, माइनिंग से रिलेटेड शब्द है ये। माइनिंग जो माइनिंग करते हैं ना, जो हम खदानों माइनिंग जो करते हैं, तो माइनिंग से संबंधित ये टर्म है जो कि एटीन सेंचुरी से आया है। तो जब माइन में बाढ़ आ जाती थी तो पानी को बाहर निकालने के लिए, जैसे मान लीजिए बहुत बारिश हुई और माइन के अंदर पानी भर गया, तो पानी भर जाएगा तो क्या होगा, उसमें से जो भी चीज़ हम निकालते हैं, चाहे मेटल निकालना हो या कोयला निकालना हो, जो भी जिस मान लीजिए किसी भी चीज़ की माइन हो, तो उसमें से निकालना, माइनिंग करना बहुत मुश्किल हो जाएगा क्योंकि उसमें पानी भर गया है। तो जब माइन के अंदर पानी भर जाता है, भर जाता था, तो हम क्या करते थे, उस माइन में से पानी को निकालने के लिए हम स्टीम इंजन का इस्तेमाल करते थे। स्टीम इंजन माने पंप, पंप का इस्तेमाल करते थे और पंप लगाकर उस पानी को हम बाहर निकाल लेते थे, पानी को बाहर निकालते थे। तो जो स्टीम इंजन हम इस्तेमाल करते थे तो वो क्या करता था कि 1900 गैलन्स पानी को मात्र 12 बुशेस कोयले, कोयला जलाकर बाहर निकाल देता था। 12 बुशेस, बुशेल्स, ये कोयला नापने की इकाई है। तो 12 बुशेल्स कोयला का इस्तेमाल करके 1900 गैलन्स पानी ये पंप निकाल सकता है। मतलब बहुत तेज़ी के साथ वो पानी निकालता था। इसीलिए इसी से मुहावरा बना है 19 टू द डज़न, मतलब 1900 गैलन्स पानी तो वन डजन बुशल्स में के, के कोयले के इस्तेमाल से वो पंप निकाल सकता है।
अगला है in the nick of time. In the nick of time means होता है अंतिम क्षण पर या at the last possible second. Nick means होता है एकदम अंतिम समय पर, मतलब कोई भी काम एकदम अं-, अगला है nip in the bud. Nip in the bud means होता है शुरुआत में ही समाप्त कर देना समस्या आदि। To stop it at early stage, मतलब शुरुआत में ही कोई चीज़ समाप्त हो जाना, शुरुआत से पहले ही कोई चीज़ समाप्त हो जाना। इसको ऐसे समझिए, जो स्प्रिंग फर्स्ट होता है, स्प्रिंग सीजन में जो धुंध पहुँच, मतलब बसंत की ऋतु में कभी-कभी फ्रॉस्ट यानी हल्का हल्का कोहरा या धुंध पड़ने लगता है, तो वो कोहरा क्या करता है, जो कलियाँ होती है वो खिली हुई कलियों को मार देता है। तो निप इन द बड, तो मान लीजिए बसंत ऋतु में फूल खिलने शुरू हुए और तभी वो फूल मुरझा जाए धुंध या कोहरे की वजह से, तो क्या होगा, शुरुआत में ही वो चीज़ नष्ट हो जाएगा, तो निप इन द बड हो जाएगा। तो बड में शुरुआत में ही कली मुरझा जाना, मतलब शुरुआत में ही समाप्त हो जाना, कोई भी समस्या वगैरह या कोई भी कार्य शुरुआत में ही समाप्त हो जाना। अगला है निटी ग्रिटी, इसका मतलब होता है द बेसिक एसेंशियल या सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा या तत्व। ये स-, ये स्लेव्स जो शिप से रिलेटेड टर्म्स है, अ, स्लेव्स को जो दास होते, नौकर होते हैं, अ, उससे संबंधित जो ट्रेड है उससे रिलेटेड टर्म है ये। इस स्लेव, स्लेव को जो, अ, एक जगह से दूसरे, दूसरे जगह में ले जाने के लिए बेचने का खरीदने का जो काम होता था, जो ट्रेड होता था, स्लेव नौकरों को बेचने और ख-, नौकरों को खरीद फरोख्त से संबंधित जो व्यापार है उससे संबंधित ये टर्म है। तो, अ, स्लेव्स को शिप से बाहर निकालने के बाद बचे हुए फालतू जो का जो कचरा होता है उसे हम, उसे हम निटी ग्रिटी कहते हैं। निटी ग्रिटी क्या होता है, जो बचा हुआ कचरा होता है, जैसे स्लेव्स जब किसी शिप में ले जाया जाएगा तो क्या उनसे तो, अ, उनके द्वारा बहुत सारे कचरे निकाल, मतलब, अ, खाने पीने का सामान या मतलब वो बहुत सारे कचरा उन लोग, अ, इकट्ठा करेंगे। कचरा भाई कुछ लोग रहे, अगर मान लीजिए एक महीने तक वो शिप में सवार है बहुत सारे नौकर स्लेव्स, तो कचरा तो इकट्ठा ही होगा।
उनके घरेलू कामों से जो कचरा इकट्ठा होगा उसे ही बोलते हैं निटी ग्रिटी। तो स्लेब्स को जब शिप से उतार देते थे तो उतारने के बाद जो कचरा बचा रहता था उसमें तो उसे वो निटी ग्रिटी कहते हैं। और उस उस कचरे को फिर एकदम साफ कर दिया जाता था, तो जिससे कि कोई सबूत ना बचे कि यहाँ इस शिप से नौकरों को ले जाया या आदमियों को इससे ले, ले जाया गया है। अर्थात स्लेब्स को शिप से धोने का कोई सबूत नहीं बचता था। तो निटी ग्रिटी मीन्स होगा सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा या तत्व या द बेसिक एसेंशियल। यहाँ बेसिक एसेंशियल क्या है? जो कचरा जो बचा रहता है जिससे ये सबूत लग जाए कि हाँ इस शिप से आदमियों को ढोया गया है या आदमियों का या स्लेब्स का व्यापार किया गया है, उस कचरे को ही साफ कर देना जिससे कोई सबूत ना मिले। अब वो सबूत जो है बहुत ही महत्वपूर्ण था, तो इसका मतलब होगा सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा या तत्व। अगला है no holds barred. No holds barred means होता है जहाँ किसी तरह के व्यवहार के लिए कोई नियम ना हो या नो रेगुलेशन और रूल्स और रिस्ट्रिक्शन। नो रेगुलेशन, रूल्स और रिस्ट्रिक्शन। इसको ये टर्म जो है बॉक्सिंग से रिलेटेड टर्म है। बॉक्सिंग में क्या होता था कि आ, कुछ लोगों को अपॉइंट किया था, काम पे रखा जाता था, जो क्या करते थे, जो आ, जो जब पिंच करने बाद जो नॉक नॉकआउट हो जाते थे तो उसको उठाने का काम करते थे। जो जो व्यक्ति गिर जाता था, जो बॉक्सर गिर जाता था, उसको उठाने का काम करता था, जिसे बोलते हैं होल्ड्स। तो कुछ लोगों को रखा था जो जो क्या करते थे, नॉक नॉकआउट होने वाले बॉक्सर को उठाते थे। तो बाद में ये नियम बना कि, कि कोई इस तरह से किसी भी व्यक्ति को अपॉइंट नहीं किया जाएगा, मतलब ये मना हो गया कि कोई भी व्यक्ति किसी को कोई होल्ड नहीं रखेगा, उनको होल्ड कहा जाता था। वो क्या करते, होल्ड करते थे, जब कोई नॉकआउट हो जाता था उसको पकड़ लेते थे और उसको सुरक्षित पहुंचा जगह पर रखते थे इसको, जो नॉकआउट हो जाता था जो प्लेयर। तो बाद में ये नियम बन गया कि ऐसा ये प्रोसीजर हटा दिया गया, लेकिन किसी किसी बॉक्सिंग में कुछ लोग मानते नहीं हैं, इस रूल को फॉलो नहीं करते, वो अपने साथ किसी को रख लेते हैं, अपॉइंट कर लेते हैं जो जब नॉकआउट होने के बाद उसकी हेल्प कर सके। तो नो होल्ड्स बेयर मतलब जहाँ किसी तरह के व्यवहार का कोई नियम ना हो, मतलब ऐसा बॉक्सर जो इस रूल को फॉलो ना करे, इस नियम को ना माने।
अगला है no horse in the race, इसका मतलब होता है नॉट इंटरेस्टेड और affected by outcome of something, या किसी चीज़ के परिणाम से अप्रभावित या अनिच्छुक होना। No horse in the race मतलब रेस में कोई भी हॉर्स ना होना, मतलब कोई कंपटीटर ना होना, मतलब किसी चीज़ के परिणाम से अप्रभावित होना या अनिच्छुक होना, क्योंकि कोई हॉर्स है नहीं कंपटीशन में, कोई कंपटीशन ही अगर नहीं होगा तो क्या होगा, इंसान परिणाम से के बारे में सोचेगा ही नहीं कि क्या परिणाम होने वाला है, क्योंकि कोई कंपटीशन ही नहीं है। तो no horse in the race मतलब हुआ किसी चीज़ के परिणाम से अप्रभावित या अनिच्छुक होना, या नॉट इंटरेस्टेड और affected by outcome of something. अगला है नो लव लॉस्ट, इसका मतलब होता है दुश्मनी या mutual dislike between two people, hate या एनिमिटी। नो लव लॉस्ट तो मतलब नो लव, जहाँ पे कोई लव ना होना, जहाँ पे कोई प्यार ना होना। जब प्यार नहीं होगा तो क्या होगा, दुश्मनी होगी वहाँ पे। जब प्यार नहीं होगा तो क्या होगा, दुश्मनी होगा। तो नो नब no love lost means होगा दुश्मनी या म्यूचुअल डिसलाइक बिटवीन पीपल, या हेट होना यानी घृणा होना या दुश्मनी होना। अगला है no spring chicken. No spring chicken means होता है उम्र दराज या अधिक उम्र का व्यक्ति, someone who is no longer young, कोई व्यक्ति जो यंग ना रहा हो, मतलब जो या अब यंग ना नहीं है, या उम्र दराज व्यक्ति। No spring chicken in early seventeen hundred, सत्रह सौ में की शुरुआत में किसानों ने पाया कि जो चिकन स्प्रिंग सीजन में या बसंत में पैदा होते हैं उसकी क्वालिटी अच्छी होती है, जिसकी वजह से वह महंगा बिकता है। इसके मुकाबले जो विंटर सीजन में पैदा होता है वो उसकी क्वालिटी कम अच्छी होती है। तो स्प्रिंग सीजन में पैदा होने वाला मुर्गा जो होता है या चिकन होता है बहुत ही अच्छी क्वालिटी होता है, वो पैसे ज़्यादा देता है, वो महंगा बिकता है। तो जब किसानों ने विंटर में पैदा होने वाले चिकन को यह कहकर बेचा कि ये स्प्रिंग सीजन में पैदा होने वाला चिकन है, तो कस्टमर ने कंप्लेन किया कि ये सब स्प्रिंग चिकन नहीं है, मतलब आपने जो चिकन दिया वो स्प्रिंग चिकन नहीं, वो विंटर का चिकन है। तो नो स्प्रिंग चिकन मीन्स होगा उम्र दराज, मतलब आपने जो चिकन दिया है वो उम्र दराज बाद में पैदा होने वाला, क्योंकि स्प्रिंग सीजन बाद में पहले आता है और विंटर सीजन बाद में आता है, तो बाद मतलब लेट का, लेट में होना, मतलब जो चिकन भेजा है वो स्प्रिंग सीजन का नहीं है, वो विंटर सीजन का है, वो अच्छी क्वालिटी का नहीं है क्योंकि वो उम्र दराज है।
तो no no spring chicken means होता है उम्र दराज होना है, क्योंकि स्प्रिंग चिकन जो होता है वो ज़्यादा एक्टिव होता है, ज़्यादा हेल्दी होता है। और नो अगर लग गया मतलब निगेटिव सेंस दे रहा है, मतलब ऐसा चिकन जो कि कम एक्टिव हो या कम हेल्दी हो। तो जब कम एक्टिव और कम हेल्दी होगा तो क्या होगा, उम्र दराज होगा। तो उम्र दराज व्यक्ति भी कम एक्टिव होता है और कम हेल्दी होता है। तो नो स्प्रिंग चिकन मीन्स होगा उम्र दराज या ज़्यादा उम्र का व्यक्ति। अगला है नॉट बैट एन आईलिड, इसका मतलब होता है कोई प्रतिक्रिया नहीं दिखाना या to not show any shock और surprise. Not bat an eyelids, bat an eyelid means होता है आँखों के पलकों को जल्दी जल्दी खोलना बंद करना। तो बैट मीन्स होता है आंखें, आँखों के पलकों को खोलना बंद करना। तो अगर कोई व्यक्ति आंखें के, आँखों के पलकों को खोल रहा बंद कर रहा है मतलब वो प्रतिक्रिया दिखा रहा है, मतलब आ, अगले व्यक्ति की बातों को सुन रहा है ध्यान से। लेकिन अगर वो आँख, आँखों के पलकों को अगर जल्दी जल्दी खोले बंद ना करे, बस एक टक देखता रहे, तो उसका मतलब क्या हुआ कि कोई प्रतिक्रिया नहीं दिखा रहा है। अगर एक टक बिना आँखों के पलकों को झपकाए अगर कोई व्यक्ति खड़ा है, उसका मतलब क्या होगा कि वो कोई प्रतिक्रिया नहीं दिखा रहा है। तो नॉट बैट एंड आईलिड मतलब वो अपनी आँखों को खोल बंद नहीं कर रहा है, तो कोई प्रतिक्रिया नहीं दिखा रहा है। तो क्या होगा, not bat eye, not bat an eyelid means होगा कोई प्रतिक्रिया नहीं दिखाना है, या to show any, not to show any shock और सरप्राइज। अगला not have a clue, not have a clue means कोई अता पता नहीं होना, या to be without clue. Clue means क्या होता है, क्लू मीन्स होता है सबूत, क्लू मीन्स सबूत होता है। तो कोई सबूत ना ही दिखना, किसी सबूत ना दिखना मतलब कोई अता पता नहीं लगना। मान लीजिए कोई व्यक्ति खो गया है और उसको ढूँढने निकले हैं कुछ लोग, तो कोई सबूत नहीं मिल रहा है कि वो गया कहाँ, तो कोई सबूत नहीं मिलेगा तो उसका कोई अता पता नहीं लगेगा। अगला है not one's cup of tea, इसका मतलब होता है टू डिसलाइक समथिंग या कोई चीज़ जो पसंद नहीं हो। Not one's cup of tea मतलब किसी के, किसी का चाय ना होना, किसी के कप चाय की प्याली ना होना।
ये जो है लेट 1800 सेंचुरी का मुहावरा है। तो लेट 1800 सेंचुरी में ब्रिटिश यह मुहावरा इस्तेमाल करने लगे कि my cup of tea, my cup of tea ये मुहावरा इस्तेमाल करने लगे। तो यह इस बात को इशारा करता है कि कि कोई वस्तु जिसे वे बहुत इंजॉय करते हैं, क्योंकि ब्रिटिश लोग चाय बहुत पसंद करते हैं, क्योंकि वाटर के बाद सबसे पहला बिवरेज जो है क्या वाटर है, तो वाटर के बाद दूसरे नंबर पे जो पसंद आने वाली जो बिवरेज है या पेय पदार्थ है वो चाय ही है। और चाय जो है ब्रिटिश क्या पूरे विश्व में लोग बहुत पसंद करते हैं। तो किसी का अगर चाय का प्याला कोई है व्यक्ति तो उसके लिए बहुत ही पसंदीदा होगा। लेकिन यहाँ मुहावरा में कह रहा है कि not one's cup of tea, मतलब किसी के चाय का प्याला ना होना, उसका मतलब होगा कि वो व्यक्ति या वो चीज़ उसके लिए पसंदीदा नहीं है, मतलब कोई चीज़ जो पसंद ना होना। अगला है not to look gift horse in the mouth. Not to look a gift horse in the mouth means mouth means होगा मुफ्त मिली चीज़ की आलोचना नहीं करना, या don't try to evaluate a gift. मतलब मान लीजिए कोई गिफ्ट आपको मिला है, कोई गिफ्ट में कोई चीज़ मिला है और उसको एवेल्यूएट नहीं करना चाहिए, ये नहीं बोलना चाहिए वो गिफ्ट सस्ता है या महंगा है या क्वालिटी अच्छा है, क्योंकि जो उपहार जो होता है वो उपहार ही होता है, उसको जज नहीं करना चाहिए, उसका उसकी उसकी उसका वैल्यू या उसका मूल्यांकन नहीं करना चाहिए। तो किसी घोड़े की उम्र का अंदाज़ा उसकी दांतों को गिनकर लगाया जा सकता है। तो यंगर हॉर्स जो होता है वो ओल्डर हॉर्स से ज़्यादा स्वस्थ होता है, मतलब जो हॉर्स जवान होगा वो बूढ़े हॉर्स से ज़्यादा स्वस्थ होगा। तो यह फ्रेज उस समय जन्मा था जब घोड़े को गिफ्ट के रूप में दिया जाता था। अगर कोई व्यक्ति उपहार में मिले घोड़े की दांत को चेक करता है तो इसका तात्पर्य यह होगा कि वह उपहार में दिए गए घोड़े के प्रति कृतज्ञ या आभार आभार आभारी नहीं है, बल्कि वह उस उपहार के मूल्य का आकलन कर रहा है, जो कि एक बुरा व्यवहार होगा। अगला है नॉट टू मिन्स मैटर, इसका मतलब होता है to speak very bluntly and directly. Bluntly means बहुत ही रूखा बोलना या डायरेक्ट बता देना कोई बात को, यानी किसी बात को स्पष्ट रूप से बिना किसी भावनाओं का ध्यान रखे बोलना, जिसे हम कहते हैं हिंदी में मुंहफट होना। मुंहफट होना मतलब कि कोई व्यक्ति अपने मतलब वो ये नहीं ध्यान रखता है कि अगला व्यक्ति जो उसके सामने है उसको जो बात बोल रहा है उसको अच्छा लगेगा या बुरी या बुरी लगेगी, उसकी भावनाओं को कहीं ठेस ना पहुँच जाए, इस बात का ध्यान रखे बिना जो है कोई बात बोल देना, मतलब मुंहफट होना, डायरेक्टली बोल देना किसी की भावनाओं की चिंता किए बिना। Not to mince matters, means मैंने लास्ट पार्ट में एक मीडियम बताया था mince matter. Mince matter means होता है हो, क्या होता था कि स्पष्ट रूप से ना बोलना, बातों को छिपा लेना, और इसी का ये अपोजिट है not to mince matter. Mince मतलब होता है छोटे छोटे टुकड़े, मतलब बातों को टुकड़ों टुकड़े में टुकड़ों में ना बताना। नॉट टू मिन्स मैटर मतलब जो मैटर मीन्स मामला, मतलब या बात या कोई मैटर है उसको टुकड़े में ना बताकर इकट्ठे पूरा बता देना एक बार में ही, मतलब कोई भी चीज़ बिना छिपाए बता देना, चाहे वो अगले इंसान को बुरा लगे या सही लगे। अगला है now and then. Now and then means होता है कभी कभार या ओकेशनली या समटाइम्स, मतलब कोई चीज़ जो कभी कभी होता हो, कभी कभार घटित होता हो, that is now and then. Void, null and void means होता है प्रभावहीन, जो अब लागू ना हो या कैंसिल हो जाना या इनवैलिड हो जाना। नल एंड वॉइड, नल का मतलब होता है इनवैलिड होना और वॉइड का मतलब होता है कंप्लीट एम्प्टी या शून्य होना, खाली होना। तो नल मीन्स होता है इनवैलिड और वॉइड मीन्स होता है एम्प्टी या खाली। तो इसका मतलब होगा कि इन नल मीन्स इनवैलिड मतलब प्रभावी होना, वॉइड मीन्स खाली होना, मतलब बिल्कुल से खाली एम्प्टी होना, एम्प्टी खाली होना मतलब क्या, कैंसिल हो जाना या जो अब लागू ना हो, कोई नियम या कानून जो अब लागू ना हो। अगला है nuts and bolts. Nuts and bolts means होता है महत्वपूर्ण अंग या भाग या all the basic components. Nuts and bolts ये तो आपने देखा ही होगा, नट्स और बोल्ट्स जो होता है, जो नट होते हैं, ठीक, तो नट जो है इसके साथ बोल्ट आता है, बिना बोल्ट के ये नट बेकार है।
और इसे नट बोल्ट बोलते हैं। तो नट बोल्ट जो है कोई भी फैब्रिकेशन का काम करना हो, मान लीजिए दरवाज़ा बनना हो या फर्नीचर बनना हो, तो नट बोल्ट की ज़रूरत पड़ती है। बिना नट बोल्ट का वो काम नहीं हो सकता, चाहे फर्नीचर का काम हो या फैब्रिकेशन काम या डोर बनाना हो, दरवाज़ा बनाना हो, तो नट बोल्ट जो होता है वो ये बहुत ही एसेंशियल पार्ट होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण अंग या भाग होता है किसी फर्नीचर का या दरवाजे का या कोई भी काम जिसमें इसकी ज़रूरत पड़ती है, तो बिना उसके काम नहीं हो सकता। तो नट एंड बोल्ट्स मतलब अगर किसी का नट और बोल्ट होना अगर लिखा है तो उसका मतलब होगा कि वो चीज़ उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, मतलब महत्वपूर्ण अंग या महत्वपूर्ण भाग होना। ओके फ्रेंड्स, आज का idiom फ्रेज यहीं तक रखते हैं। तो इसका अगला पार्ट आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा। इसके लिए आप, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। और मैं आपको फिर से बताता हूँ जाते जाते कि हमारे चैनल का जो नया नाम है वो नॉलेज etude हो गया है। पहले नॉलेज एंड एजुकेशन अड्डा था, अब इसको शॉर्ट करके नॉलेज etude हो गया है। तो अगर नोटिफिकेशन आता है तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, नॉलेज etude के नाम से ही है हमारा चैनल। आप इसको आप लाइक करिएगा और जो आपके फ्रेंड्स हैं उसको आप शेयर भी करिएगा, क्योंकि लॉकडाउन पढ़ने का इससे अच्छा तरीका और नहीं मिल सकता है। तो इसका जल्द, इसका अगला पार्ट जल्दी आपको मिल जाएगा। Okay, thank you for watching.